दोस्तों यह जो आप देख रहे हैं यह मदोमक्खी 민 berry का बक्सा है उन्होंवने मदोमुक्खी के लिए अन्लाइन किया था जो आज से दुछ पांद दिन पहले हम लोगों को मदोमक्खी का बक्सा मिल चुका है और इसमें जो है सिर्फ बक्षा ही मिला है हम लोग को इसके साथ जो ब्रॉस होता है चाकू होता है दस्ताना होता है यह सब नहीं दिया गया है जिसलेकर हम लोग अभी परिशानी है कि बक्षा को साफ करना है फिर भी हम लोग अभी तक बक्षा को साफ नहीं किया है जिसका रान परिशानी हो रहा है यहां आपको देख रहे हैं जो हर जगा मैं बक्षा लगा दिया हूँ और मैं आपको बक्सा को खोल के भी दिखाऊंगा, जो बस बक्सा में मधमक किये हैं, देख रहे हैं, ये सभी बक्सा के लिए हम लोग अपने गाउं से 4-5 किसन ऑनलेन किये थे, और ये बक्सा हम लोग को मिला है, कमी है जो इसके मेंटिणेंस के लिए समान था, वो समान हम लोगो हम लोग नहीं दिया गया है. देख रहे हैं है याद हमको तो सिफ एक छोटा जो हथोरी होता है इसको निकालने के लिए वह हथोरी मिला है बांकि कोछ समान ही नहीं मिला है और इस बक्सा के साथ है ओनली एस्टेंड मिला है देख रहे हैं मेरे पास में जो बक्सा है मैं इसको लगा दिया हूं और सभी बक्से में मधमक्खी भी है इसको भी साफ करना है और साफ करने के लिए हम लोगे पास में उस्विधा नहीं मिला है सैन हम लोग से करवा लिया गया है लेकिन समान नहीं मिला क्या करो है परिसानी है हम लोगे साथ बक्सा साफ करना बहुत जोड़ी हो चुका है आप देख रहे हैं मधमक्खी कितने हैं कि अपर में घूम रहा है यह तो मैं अभी एक बक्सा ही आपको दिखा रहा हूं मैं बारी बारी से अपनों को सब बक्सा अपने ब्लॉग में खोल के दिखाऊंगा इस बक्सा में भी पहले बहुत कम मधमक्खी था मुझे लगता था कि इसमें मधमक्खी है नहीं लेकिन अभी अब देख रहे हैं कि मदमक्की का संख्यां जो है जो जैदा है देख रहे हैं इसमें अब इसको साब भी करूंगा तो हम लोगे पाच में दस्ताना दिया नहीं है अब जो अपना भी दस्ताना खईद के लाना होगा नहीं मुँ में लगाने वाला जाल दिया है अब ही इसको खोलूंगा तो पुरा जो है सो चेरा पर ही सब एटेक करेगा इसलिए हम लोग जो गार में लगे हुए हैं जो कहीं से मुँ में लगाने वाला जो इसका जाली आता है वो जाली ले आवें और इसको खोल के फिरे सफाई किया जाए हम लोग संपर्क में हैं जो इसका जो पॉडर आता है दवा आता है वो मंगा के पहले बार हम लोग मान लिजे कि मधो मखी पालन में अपना कदम बढ़ाया है कुछ तो परिशानी होगा जो परिशानी हम लोग घेल रहे हैं मालूम भी नहीं था हम लोगो जो बक्सा लेने के बाद क्या सब दिया जाता है अब जो पुराने भाई लोग हैं जो मधो मखी पालन करते हैं उनसे जानकाई लेने पर पता चला कि आपनों को कुछ समान ही नहीं दिया सब आपनों को बुर्वख बना के जो है सो साइन करवा लिया अब तो जो है सो सब में अपना पुषा फसा के लेना परेगा तो मधमखी पालन करते हैं इसका जो समान है तो सब लेना होगा तभी मधमखी पाल पाएंगे अंधा मधमखी कहां से पाल पाएंगे दोस्तों अब मैं आपको आगे का बक्षा दिखाता हूँ यह जो है मेरा पहला बक्षा था और पहला बक्षा में जो मधमक्षी है वही आप देखे जो पहले तो बहुत कम था अब जो है अब मैं आपको आगे दुसरा बक्षा दिखाने के लिए जा रहा हूँ हर बक्षा को मैं खोल के दिखाऊंगा अभी मधमक्षी के भोजन में तो परिशानी नहीं है काय तो अगल वगल में पुरा सरसो का खेत है दोस्तों आप देख रहे हैं इसमें जो आपको लिखा हुआ है बिहार बादवानी विकास समीती बिहार बरस दुवाजार चोबीस कोड भी एच वन अपलाई करने के बाद आपको पैंडिया रहे हैं अब मैं आपको दुर्सरा बाक्सा दिखा रहा हूं कि अभी थोड़ा कम हो गया है, देख रहे हैं, सबसे समस्या है कि मधुमख्य को सफाई करना इस बक्षा को जोरी है, जो सफाई करने के लिए भी हमनों के पास में साधन का बहुत कमी है, आप देख रहे हैं, में, में, में में, में, बहुत करत Begin कैनल में, कि यद भी हाउ। दूस्तों इसको साफ करना भी बहु जवरी हो चुका है लेकिन हम लोग को समान ही नहीं दिया गया जिसकार हम लोग अभी खुद परिशानी में हैं जो इसको अभी मधु का जो है जो चीजन है अभी इसके मधु मखी के भोजन के लिए हमारे गलवल में बहुत सारे सरसों का खेती है लेकिन समस्या है बहुत समस्या है हम लोग के साथ जो कुछ लोग जो पहले बक्षा ले लिया उसको तो कुछ समान भी मिला इन हम लोग बक्षा लेस से लाए मेरे घर में काम था सारी था इसलिए के हम थोगा लेस से गए लेने के लिए और हम लोगों से जो है जो सेन करवा लिया गया और सेन करवाने के बाब जूद जो समान होता है उसमें सिर्फ एक हधुरी मात दिया गया है और इस्टेंड दिया गया है जो हम लोगों को बोला गया था कि छो समान दिया जाएगा उसमें से कुछ नहीं मिला और आप देख रहे हैं कि अगर आप के पास में मधुमखी पालने का एरिया होगा तो आप खुद समस्ते होंगे कि इस बक्षा को साफ करना कितना मस्त जबूरी है जो उप्खरण के अभाब में हम लोग इसको साफ नहीं कर पा रहे हैं जिसलिके आप गंदगी भी देख रहे हैं कि कितना जैदे गंदगी है यह तो आप दूसरा बक्षा हो गया है अब देख रहे हैं अब मैं इसका उपर का धक्कन लगा रहा हूँ अब आगे का बक्षा मैं आपको दिखाऊंगा अब यह मैं तीसरा बक्षा दिखा रहा हूँ तीसरा बक्षा दिखिए यह है जो इसमें नमबर भी दिया गया है जीरो छोष्ट चोवरानवे तो मानली जीए कि वोजीन हम फोटो खिचाने के लिए गये और फोटो खिचाने के बाद मेरे घर में उसलिन भोज था तो मैं आ गया लेकिन अब क्या किसका नमबर है वो तो मुझे नहीं मालूम है अवि लेकिन मुझे यह नमबर वाला वख्षा दिया गया है और आब यह तीसरा बक्षा में अब को दिखा रहा हूँ और तीसरा बक्षा में भी मद्रमक्ही दीखिए पराग कम है सब ही तरह में विठा हुआ है और देख रहे हैं और सबसे परिशानी है कि सब बक्षा में वही कमी है कि बक्षा को साप करना बहुत जोरी हो चुका है अब इसमें प्लेट है एक, दो, तीन सब बक्षा में हर ढंका प्लेट लगा हुआ है सबसे पहले अब मारकर जाके कमान भिलाना मेरा बहुत जोरी हो चुका है कहीं भी ये घौसला बनाना सू कर देता है ऍाइच कर दो झाइच कर दो झाल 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 यह दो कियोग bit कि कि दूस्तों अब मैं आपको 4 बख्षा के बोल बर देला हूं में अपने ब्लोग के माद poker हम्छे सब बख्षा में दिखाता हूं और हर बक्षा में मधमख्ष का क्या position है वही में आपको दिखा रहा हूं देखिये अब यह है मेरा चौंथा बक्षा में देखिए कितना सारा मधुमख्य है, देख रहे हैं, देख रहे हैं मधुमख्य, इन सभी बक्षे का वही है, तो सफ़ाई करना बहुत ज़ूरी है, सफ़ाई के चलते हर बक्षा में परिशानी है, तो मधुमख्य इतना बहिया है, दिकास भी बहुत कर रहा है, लेकिन अभी इसको सफ़ाई का ही बहुत ज़ूरी है, मैं अभी आपको चौंथा बक्षा दिखा रहा हूँ, यह चौंथा बक्षा का यह स्थिती है, और सबसे गनीमत है, परिशानी है, इसका अभी समस्या है सफ़ाई का, सफ़ाई करना बहुत ज़ूरी है, और इसमें दवा देना भी ज़ूरी है, कैद चीटी का प्रकोप जो है, जो शुरू हो चुका है, और चीटी के प्रकोप अगर कम नहीं किया जाएगा, तो मधमक्खी का जो है, विकास नहीं हो पाएगा, इसलिए हम लोग तो मधमक्खी का प्रसिक्षन लिए, प्रसिक्षन लेने के बाद बक्षा के लिए भी अपलाई किये, और बक्षा भी हमनों को भी मिला, लेकिन अभी दूसरे भाई से जानकारी लेना होगा कि समान इसका कहां मिलता है, और इस पर हम लोग अभी लगे हुए हैं, लेकिन हम लोग को जो है, तो अभी पूरा जानकारी नहीं मिल रहा है, और जानकारी मिलते ही देखते हैं, सबसे पुछला है जो इसका सफाई करना, देखने हैं, सब जगा इसने भी सारे मदमख्य हैं, सब घूम रहा है, और इसका जो है, हम लोग देख रेक पुरा भी कर रहे हैं, और अभी मैं अपने घर के साइड में, और इधर देखते हैं, जो महगनी का लोग्तियर लगाये हुए है, वहीं पर, दिवाल पर मैं इसको रख चुका हूँ, ताकि इसके विखास में कोई कमी न हो, इधर भी देखते हैं कि पूरा खेती का ही बस्ती है, इधर घरूर नहीं है, इसलिए मुद्मक्खी के बक्षा को मैं इस साइड में रखा हूँ, अब देख रहे हैं, पूरा यहां से लगख 3-4 किलो मिटर का यह पूरा लंबा चौरा बाद है, और इसे बाद में हर ढंका फसल यहां का खेती होता है, और हमारे अगल वगल में भी जहां यह बक्षा है, उसके 200-300 मीटर के दूरी में सर्चो का फूल आ चुका है, जिसका रण मदमक्खी को अपना रस्त उसने में कोई परिसानी नहीं हो रहा है, और देहात में तो मदमक्खी पालन के लिए, इसके भोजन के लिए, तो कमी रहता है, लेकिन फिवी हमनों के यहां पियर पौधा बहुत जैदा है, देखिए, आपनों का आशिवाद रहा, तो यह मदमक्खी कहां तक हम लोगों पौश जाता है, यह तो देखने वाली बात होगी, अब मैं आपको अपना पांचमा बक्षा जो है, वो दिखा रहा हूँ, दोस्तों, यह है मेरा पांचमा बक्षा, और देखिये, मेरा मेरे घर में यह छोटा बक्षा, मैं जो मदमक्खी खोलके देखता हूं, उसको यह लर्ड का अपक्षा नहीं से लगा देता है, और यह पांचमा बक्षा मैं आपनों को दिखाता हूँ, और इस भी अंगल को मैं खोल दिया इसमें मुर्मक्खी है लेकिन बहुत कम है जब कि पहले इसी बक्षे में जैदे थे अब इसको देखना होगा क्या परिसानी है या फिर गया है दाना चुनने के लिए फल चुसने के लिए रस किया है लेकिन सब के साथ कहानी एक है कि हर बक्षा को साप करने का जबूरी है और जिस कारण समान नहीं रहने के कारण मेरे साथ भी परिसानी है और सुरू सुरू में नया चीज जो कोई लंच होता है चाहिए हम लोग नया चीज लिए हैं तो इसमें तो कुछ परिसानी होगा है आप भी हमारे भाई जो किसान है जो नया काम सुरू किये होंगे तो सुरू सुरू में प्रेशानी होता है और उसका पुरा सही समान सही जनकारी हो जाने पर फिर उसके साथ कोई प्रेशानी नहीं होता है तो दोस्तों हर समय मैं आपको अपना नया नया जो है खेती का सिस्टम बताता रहता हूं किसान मेला में कहीं जाता हूं उसको दिखाता हूं आज मैं आपनों को अपना जो मधमक्खी का बक्सा है उसके बादे मैं बताया हूँ जो मैं आउनलाइन किया था और मुझे ये बक्षा मिला है नया था मलूम नहीं था जो इसका कॉंटेक्टर था उन्होंने पूरा समान हम लों को नहीं दिया थोड़ा समान देखे हम भी थोड़ा काम में उस समय ब्रस्ते में लड़का का साधी था फॉर जानकारी भी नहीं हुआ और कुछ समान देखे यहां से चला गया बाद में जब हम लोग वहाँ से सामान लाने के लिए गए तो मुझे सीफ हथ हुजा ही मिला इसके बाद कुछ नहीं मिला जिसका मुझे परिशानी हो रहा है जाल का मुझे लगाने वाला जो जाल होता है जाल नहीं है हाथ में लगाने वाला जो दस्ताना होता है उदस्ताना नहीं है अब तो ये सारा समान आ जाने के बाद पॉडर फिर आ जाने के बाद ही इस बक्षा का साफ साफ हाई हम लोग करे देख देख के ही मुझे अगर बदास करना पड़ता है अब मैं आपनों को यह बता दिया हो आपको पास में अब मैं पांचो बक्षा आपनों को बताया हूँ दिखाया हूँ मथिलाव बाबुरे देखिए पांचो बक्षा जो है बिहार बागवानी विकास समिती बिहार से मुझे मिला था ओनलाइन किये थे और ओनलाइन करने के बाद ये जो हमनों का किसी पोटूसर कमपणी है वहाँ ट्रक से आके उतार दिया गया फिर वहाँ आमनों का फोटोग्राफी हुआ फोटोग्राफी होने के बाद मेरे घर में काम था मैं बार बार बोला और मैं जल्दी में फोटोगीचा के आ गया जिसके बाद वही हुआ जो समान मुझे मिलना चाहिए था वो समान नहीं मिला बाद में सीप एक हतोरी लेकेशन करना पड़ा दोस्तों मैं प्रमूद कुमार हजुली मधवनिशे हूं और आज मैं अपनों के अपने ब्लोग के माधियम से यह जो मधिमखी का बक्से के लिए हम जो ऑनलाइन किया था वो बक्सा मुझे मिला है उस बक्सा को मैं अभी आपनों को दिखाने का प्रियत्न किया ह हुँ और यह बक्सा लेते समय मेरे घर में काम था और समस्या हो या कि उस दिन हम गए और फोटो खिचवा के चले आए लेकिन बाद में मुझे किसी भी प्रकार का समान जो इसमें उप्योग होता है वो नहीं दिया गया जिसकार मुझे अभी इतना कर्षिनाई हो रहा है जो मैं क्या बता हूँ अभी इस बक्से को साफ करना बहुद जवरी है लेकिन उपकरन के अभाब में मैं इसको साफ नहीं कर पा रहा हूँ मुझे बहुत कर्षिनाई हो रही है अब मैं अपने बगल में जो मधुमक्खी पाल रहे हैं उनकी से जाके मिलता हूँ और इस समस्या को किसी भी प्रकार से हल करना चाहूँगा कहतों मधुमक्खी धीरे कम हो रहे हैं तो दोस्तों यहाप मेरा ब्लोक आपको पसंद आया हो इससे आप लाइक सब्सक्राइब जबर कीजिएगा और अगर मधुमक्खी के बारे में आप जानते हैं आपको जानकारी है तो प्यारा सा कॉमेंट भी कीजिएगा और मैं अप